आज हम लोग आए हैं अवध मेला उत्सव में जो कि लखनों के आशियाना में लगा है यहां पे आने के लिए आपको 10 रुपय की इंट्री और 20 रुपया पार्किंग चार्ज देना पड़ेगा और यह मेला 22 अगस्त से 20 सितंबर तक चलने वाला है तो चलिए आपको भी मेला गुमाते हैं और दिखाते हैं इस मेले में क्या कुछ खास है गेर से सीधे अंदर आने पर आपको एक शॉप दिखाई देगी यहां पर आपको सारी चीज़े वूडन की बनी हुई दिखेंगी जो कि दिखने में भी बहुत सुन्दा लग रहे हैं और यह हमारे डेली लाइफ के लिए भी बहुत यूजफूल है उसके बाद यहां पर एक शॉप में बहुत ही सुन्दर सुन्दर फ्लावर्स हैं जो कि आपको 150 और 200 की रेंज में आसानी से मिल जाएंगे यहां पर आपको कीचन के लिए कव, प्लेट, ट्रे और बहुत सारी चीज़े मिल जाएंगी और इनकी रेंज भी आउनली 200 रुपीज है यह वाली शॉप में बहुत ही सुन्दर सुन्दर चूणिया हैं और यह सब आपको 30, 40 या 50 रुपीज में आसानी से मिल जाएंगे उसके बाद यहां पर एक प्लास्टिक की शॉप है जिसमें हर आइटम 25 रुपे का हैं इसमें आप कुछ भी ले लो छोटा बड़ा हर आइटम आपको 25 रुपे में मिलेगा इन सब के अलावा यहां पर आपको बहुत ही खुबसूरत से फरनीचर भी देखने को मिलेंगे हैंगर वाली शॉप भी यहां पर काफी लगी हुई हैं इसमें आपको पैंट, पजामे और पूर्तिस वगरा डेर सो रुपे तक मिल जाएंगे यहां पर आपको चुहे, छिपकली, कौक रोज भगाने और कपड़ों से दाग निकालने के लिए रिमूवर मिल जाएगा यहां पर प्लास्टिक की एक और शॉप दिखी मुझे जिसमें हर आइटम 40 रुपे का है और मेंस के लिए यहां पर वाच, पर्ट, ड्रसलेट, बैल्ट और संग्लासेश मिल जाएगे साथ ही साथ यहां पर गल्स के लिए भी सुंदर सुंदर वाचेश मिल जाएगे जिनका प्राइस 120 रुपीज से स्टार्टिंग है यहाँ पे बैंगल्स की एक और शॉप है जिसमें भी बहुत ही सुन्दर सुन्दर चूड़िया दिख रही है उसके बाद इस शॉप में आपको सारा सामान होम डेकॉर का मिलेगा और यह हर माल दस रुपया यहाँ से आप कुछ भी ले लो हर एक आइटम आपको दस रुपय में मिल जाएगा यह वाली शॉप में आपको बहुत ही ब्यूटिफुल से ज्वेलरी सेट मिल जाएंगे जिसका प्राइज ओनली 150 रुपीज है और उसके साथ साथ बहुत ही सुन्दर सुन्दर से एरेंस भी मिलेंगे यह भी आपको 150 की रेंज में ही मिल जाएंगे उसके बाद इस शॉप में आपको अपनी कीचन के लिए प्लास्टिक के बर्तन और डेली यूज में काम आने वाली छोटी मोटी चीज़े मिल जाएंगी और यह भी आपको हर आइटम 25 रुपे में मिल जाएगा इन सब के अलावा यहाँ पर बच्चों के लिए जूले भी लगे हैं एक और हेंगर वाली शॉप और यहाँ पर 100-100 रुपे की सेल लगी हुई है यहाँ पर आपको एक और शॉप में घर का छोटा मोटा आइटम दिख जाएगा जो कि हमारे डेली लाइफ में बहुत काम आती है और यह सब भी आपको पांच रुपे और दस रुपे में मिल जाएंगे मेले में कोई रेस्टोरेंट ना हो ऐसा तो होई नहीं सकता यहाँ पर आपके खाने पीने के लिए बहुत अच्छे रेस्टोरेंट्स भी हैं दोस्तों बस दो तीन दिन बाकी हैं आप लोग भी मेले में आईए और धेर सारी शॉपिंग कीजिए और आई होब कि आप लोग को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी सो प्लीज वीडियो को लाइक कमेंट एंड शियर कीजिए थैंक्स फॉर वाचिंग